क्या आप अपने शरीर का वजन बढ़ाना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि आपके शरीर की ताकत बढ़ जाए? क्या आपका वजन काफी ज्यादा कम है? क्या आपके हाथ पैर काफी ज्यादा पतले हैं? अगर ये सारी समस्या आपकी है तो इस वीडियो को पूरा देखिए। नमस्कार, AyurvedTV में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं एक ऐसा नुस्खा जिसका इस्तेमाल करके आप अपना वजन काफी तेजी से बढ़ा सकते हैं। फर्क नहीं पड़ता कि आप लड़की हैं कि लड़के, कोई भी इसका इस्तेमाल करके रिजल्ट काफी अच्छा गेन करेगा। अगर आपके हाथ पैर काफी ज्यादा पतले थे, आपको आपके हाथ पैरों में ताकत नहीं लगती थी, तो आप इस वीडियो को पूरा देख करके बताए गए नुस्खे का इस्तेमाल करके अपना वजन और ताकत दोनों बढ़ा सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं क्या है वो नुस्खा, कैसे उसका इस्तेमाल करना है, तो वीडियो को देखिए। चलिए शुरू करते हैं। ये मत सोचिए कि सिर्फ यहाँ पर मूंगफली क्यों है, क्योंकि ये सिर्फ अकेली चीज नहीं है, यहाँ पर आपको दो चीजें और यूज करनी है। सबसे पहले आपको बता दूं, मूंगफली में होता है प्रोटीन और हेल्थी फैट। अगर आप इसका यूज करते हैं तो इसके इस्तेमाल से आप अपना वजन बढ़ा सकते हैं। लोग इसका इस्तेमाल तो करते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि इसका इस्तेमाल किस तरीके से करेंगे तो बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। मूंगफली की मात्रा कितनी रहेगी, तो मूंगफली आपको लेना है लगभग एक से डेढ़ चम्मच। ये मैं बात कर रहा हूँ एक दिन की एक बार की खुराक की मैं बात कर रहा हूँ। इसको आप चाहें तो दिन में दो बार भी ले सकते हैं। करना क्या है यहाँ पर और क्या चीजें आपको यूज करनी वो भी बताऊंगा। तो इस तरीके से मैंने कटोरी ले ली। यहाँ पर आपको लेना है मूंगफली की दो से तीन चम्मच मात्रा। यहाँ पर मैं तीन चम्मच ले ले रहा हूँ। तो इस तरीके से मूंगफली की इतनी मात्रा आपको लेनी है। एक बार में आपको इसका पूरा सेवन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको लेनी है दूसरी चीज जो कि है किशमिश। जी हाँ, किशमिश आपको यहाँ पर इस्तेमाल करनी है। मात्रा कितनी रहेगी तो देख लीजिए, इस तरीके से आपको एक चम्मच किशमिश लेकर के इस पर डाल देना है। मूंगफली और किशमिश ये दो चीजें आपको लेनी है। यहाँ पर एक और चीज है जो कि अभी बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले आपको करना क्या है कि इस मूंगफली में आपको डाल देना है इस तरीके से पानी। जी हाँ, आपको इस तरीके से पानी डाल करके इस मूंगफली को, ध्यान से सुनिए, मूंगफली को आपको रात भर पानी में भीगने के लिए छोड़ देना है। जी हाँ, ये जो मूंगफली है ये रात भर आपके पानी में इस तरीके से भीग करके रहेगी और सुबह जब ये अच्छी तरीके से फूल जाए तब ये रेडी होगी इस्तेमाल करने के लिए, सेवन करने के लिए। करना क्या है आपको कि इसका सेवन आपको डेली बेसिस पे सुबह के टाइम नाश्ते के समय आपको इसका सेवन करना है। इसका जब आप सेवन कर रहे हो तो उस समय पर आपको साथ साथ में इस्तेमाल करना है गुड़ का। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको गुड़ का भी इस्तेमाल करना है। जब ये अच्छी तरीके से भीग के फूल चुकी है तब आपको इसे खाना है और खाते समय आपको इस्तेमाल करना है गुड़ का। गुड़ की मात्रा कितनी रहेगी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इतनी मात्रा में आपको गुड़ नहीं लेना, आपको इसकी आधी मात्रा इस्तेमाल करनी है। ये जो है जब अच्छी तरीके से फूल जाए इसकी आधी मात्रा लेकर के दोनों का आपस में आपको सेवन करना है। एक चीज़ बता दूं, बहुत सारे लोग जिनको फल्ली यहाँ पर इस्तेमाल नहीं करना वो लोग यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं देसी चना। देसी चना में भी हाई प्रोटीन होता है जो कि आपके हेल्थ के लिए अच्छा है, साथ ही साथ आपके वजन को बढ़ाने में वो चीज़ मदद भी करेगी। तो बस ये दो चीज़ें हैं जिनका आपको इस्तेमाल करना है। कितने दिन तक करेंगे तो आपको इसका इस्तेमाल करना है एक महीने तक रोज़ाना आपको इसका इस्तेमाल करना है। अगर आप काफ़ी ज़्यादा पतले हैं तो आप इसका दिन में दो बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर एक टाइम आप जो है इसका सेवन करेंगे और रात को सोने से पहले आप एक ग्लास दूध पीकर सोएंगे। अगर आप ये चीज़ कर सकते हैं तो मैं मान के चल रहा हूं कि आपका वज़न काफ़ी तेज़ी से बढ़ेगा। इस नुस्खे से जुड़ा कोई सवाल हो तो कमेंट पर डालिएगा, साथ ही साथ अगर आप मुझसे कोई सवाल करना चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर लाऊं वो चीज़ भी आप मुझे बताइए। मिलता हूं आपसे दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।